नमस्कार दोस्तों, मैं हूं वासुदेव। आज हम बात करेंगे क्यों Indian engineering seat में 23.28 लाख यानी तेईस लाख अट्ठाईस हजार सीट में गिरावट आई है, और आगे ये भी देखेंगे कि क्यों तिरसठ इंस्टीट्यूट को 2021 में बंद करना पड़ा, इसका रीजन क्या है। अगर आप किसी भी प्रकार कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए खा, हैं, खास करके यूपीएससी के लिए इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो मेरा टेली, टेलीग्राम चैनल पे जाइए, वहाँ पे सर्च कीजिए By Basudev sahoo अठारह, वहाँ पे ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे ये लेक्चर मिल जाएगा आपको। According to report by A T E C T E के हिसाब से इंडिया में कुल 4804 इंजीनियरिंग कॉलेज है। ये 2021 का डाटा है, जिनमें से सौ बयासी प्राइवेट एंड आठ सौ बयासी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है। के हिसाब से इंजीनियरिंग कॉलेज में कुल 32 लाख से भी अधिक सीट था। एक कुट्टा that about 15 million student sign annually, मतलब इंडिया में हर साल 15 मिलियन इंजीनियरिंग पे नाम लिखा, 15 मिलियन 10 मिलियन स्टूडेंट ऐसे हैं जो हर साल ग्रेजुएट होते हैं। यहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ पे है? देखिए, आप ग्रेजुएट तो बन गए, पर आपको तो जॉब चाहिए ना, कॉलेज कैंपस में प्लेसमेंट भी चाहिए। जाहिर है आप डिग्री को ट्रैक्टर के सामने चिपका के खेती करने के लिए तो किए नहीं है, आपको जॉब चाहिए। बात अटक जाती है। Get job during campus placement in 2018, यानी 2018 की रिपोर्ट के हिसाब से अट्ठावन परसेंट इंजीनियरिंग स्टूडेंट ऐसे हैं जो कैंपस प्लेसमेंट के दौरान जॉब नहीं मिलते हैं उनको। आइडिया हो जाएगा कि हर साल कितना स्टूडेंट ग्रेजुएट होते हैं और कितने को कैंपस प्लेसमेंट मिलता है या प्लेसमेंट मिलता है। देखिए 2012-13 का रिपोर्ट देखिए, यहाँ पे कि नौ लाख पचास हजार चार सौ हुए थे, पर कितने को प्लेसमेंट मिला? देखिए दो लाख तिहत्तर सिर्फ twenty eight point seven point लोगों को प्लेसमेंट मिलता है और नौ लाख चौबीस हजार आठ सौ अट्ठावन ग्रेजुएट बने, पर कितने को प्लेसमेंट मिला ना दो लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ पंचावन। कितना प्रतिशत हुआ? यानी पॉइंट नाइन इकतीस पॉइंट पंचानवे।
और जो बच्चे हो उनको प्लेसमेंट नहीं। हाल ही का रिपोर्ट देख लीजिए, दो हज़ार सत्रह लाख पचहत्तर हज़ार दो सौ चौंतीस कितने को जॉब मिला ना, तीन लाख पैंसठ हज़ार तीन सौ बयालीस, यानी इकचालीस परसेंट, यानी लगभग बयालीस परसेंट लोगों को जॉब मिला। इससे थोड़ा स्थिति सुधरा है, राइट। इसका इम्पैक्ट क्या हुआ, इसका इम्पैक्ट क्या हुआ वो लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म में हम देखेंगे, राइट। रिसेंटली इंडियन एक्सप्रेस में आई रिपोर्ट के हिसाब से 23.28 लाख इंजीनियरिंग कॉलेज सीट में खाली पड़ा है, जो नंबर है। 14 से अभी तक 40 इंजीनियरिंग कॉलेज ने परिचालना बंद कर दिया है। पंद्रह सोलह से हर साल कम से कम इंजीनियरिंग कॉलेज बंद हो रहा है। देखिए आपको सब समझ आ जाएगा। देखिए यार ग्यारह बारह में तीन सौ से है जो अप्रूव मिला है ओपन करने और साल एक था। और 2012-13 में देखिए एक सौ पैंसठ कॉलेज को अप्रूव मिला था, क्या नहीं सकते हैं। उस साल कितना कॉलेज बंद हुआ था ना, नए देखने को मिल रहा है कहाँ से ना, 2015-16 से। देखिए उस साल 40 इंजीनियरिंग कॉलेज को ओपन करने के लिए अप्रूव मिला, पर, पर क्लोज करना पड़ा। और 2016-17 में देखिए ये तो आंकड़ा और बढ़ गया, सिर्फ 32 कॉलेज को ओपन करने के लिए अप्रूव मिला, पर 70 कॉलेज ऐसे थे जिनको। और ये दो हज़ार सत्रह, सत्रह अठारह में स्थिति थोड़ा, स्थिति थोड़ा अच्छा भी, स्थिति और अच्छा रहा। और दो हज़ार, अ, उन्नीस बीस को देखिए उस साल भी अच्छा था। हजार के फिर से ये सिलसिला चालू हो गया, जब जहाँ पे चौवन को अप्रूव मिला कि आप इंजीनियरिंग कॉलेज खुल सकते हैं, पर तिरसठ। आप पूछेंगे, आप मेरे को पूछेंगे इंजीनियरिंग कॉलेज को स्टूडेंट ने प्रीफर नहीं कर रहे हैं अभी, तो उसका तो कुछ रीजन होगा ना। उसका मेन कारण तो regulation, corruption, poor infrastructure, employability, यानी कैंपस प्लेसमेंट में ये सब मेन है कि आज इंजीनियरिंग कॉलेज को प्रीफर नहीं कर रहे हैं। आप रीजन ये सही है ना, और कुछ रीजन है इसका, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए।
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, द वर्ल्ड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। रहता हूँ, जय हिंद।